हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK BY MALARAM SIR पर। देखो, आज की अगर हम न्यूज़ की बात करें तो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को भेजी ग्रुप डी उम्मीदवारों की पूरी जानकारी। तो HSSC ने एनटीए के पास पूरी जानकारी भेज दी है। एनटीए अगले सप्ताह तक जारी कर सकता है ग्रुप डी का सीईटी स्कोर। तो अगले सप्ताह तक आपका जो सीईटी स्कोर है वो जारी कर दिया जाएगा कि आपके ग्रुप डी के अंदर कितने नंबर आए रहे आ रहे हैं और ये पिचानवे में से जारी होगा। इसके बाद में आपके पाँच नंबर जोड़ के और फिर सौ में से आपका रिजल्ट आएगा। स्कोर जारी होने के बाद आयोग जारी करेगा पोर्टल। उसके बाद में सीईटी स्कोर जारी होने के बाद में पोर्टल पर मांगे जाएंगे विकल्प। तो जब आपका स्कोर कार्ड आ जाएगा उसके बाद में आपके लिए पोर्टल खोला जाएगा। उस पोर्टल में आपसे ऑप्शन पूछे जाएंगे, आपकी आप नौकरी करना चाहते हो या फिर नहीं। अगर नहीं करोगे तो पोर्टल वहीं पर बंद हो जाएगा। अगर अगर आप हाँ करते हो तो आपसे फिर पोस्ट प्रेफरेंस पूछी जाएंगी और यही बात दे रखी है इसके अंदर। तो ग्रुप डी के बारे में तो ये न्यूज़ है और फाइनल रिजल्ट आपका फिर फरवरी के अंदर आएगा। आगे देखो, सेकंड न्यूज़ है, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप सी का 21-22 जनवरी को कोई भी पेपर संभव नहीं है। देखो, 21 और 22 जनवरी को बताया जा रहा था कि अगले शनिवार और रविवार को एग्जाम होंगे, लेकिन 21-22 को आपका कोई एग्जाम नहीं होगा, मगर 27 और 28 मगर 27-28 जनवरी से लगातार पेपर लेने की तैयारी में जुटा। तो 21-22 जनवरी को नहीं होगा, 27 और 28 जनवरी को से आपके हो सकता है लगातार एग्जाम हो जाए। योग्यता चेक करने में समय लग रहा है, तो अब उनकी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो रही है, उसके अंदर योग्यता चेक की जा रही है कि इन्होंने जिस पोस्ट के लिए अप्लाई किया उसकी योग्यता कंप्लीट है या फिर नहीं है। टीजी TGT पदों के लिए हाई कोर्ट से मांगी जा सकती है अनुमति। तो TGT का फाइनल है कि वो 31 जनवरी को सोल्व हो जाएगा। उसके बाद में इसका रिजल्ट जो फरवरी फर्स्ट के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें ग्रुप सी पदों का रिजल्ट तैयार करने में जुटा आयोग, तो आपके ग्रुप सी के भी जो आपके छप्पन और सत्तावन को छोड़ करके बाकी ग्रुपों का हो सकता है कि आपको फरवरी के लास्ट में रिजल्ट देखने को मिल जाए। अगर ग्रुप छप्पन और सत्तावन में भी अगर ये अर्ली हियरिंग के लिए जाते हैं तो उनका भी एग्ज़ाम करा करके और आपको रिजल्ट दे सकते हैं, लेकिन उसमें कम संभावनाएं लग रही हैं। तो ग्रुप सी के बारे में यही है। इन्होंने देखो इस साल के अंदर चार यूनिवर्सिटीज़ का सर्वेक्षण कर लिया है, तो हो सकता है ये 27 और 28 जनवरी के बाद में आपके लगातार एग्ज़ाम करा सकते हैं। तो फरवरी की जो 15 फरवरी तक बता रहे हैं, तो 15 फरवरी तक आपकी कंप्लीट एग्ज़ाम करवा लेंगे। तो बाकी जो आपका जो टीजीटी है उसका रिज़ल्ट आपको फरवरी फर्स्ट के अंदर देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर हम ग्रुप डी की बात करें, ग्रुप डी का रिज़ल्ट आपको फरवरी लास्ट में देखने को मिलेगा। ग्रुप सी के जो कुछ ग्रुप हैं, हो सकता है कि बीस बाईस ग्रुप हैं जिनका रिज़ल्ट भी आपको फरवरी लास्ट के अंदर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा हरियाणा पुलिस का जो नोटिफिकेशन है वो भी आपको जल्द ही मिलने वाला है। तो यही दो इन्फॉर्मेशन थी जो आपको देनी थी। तो आज की वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। Thank you so much.